हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी पालक और मूंग दाल की सब्ज़ी। तो मैंने 200 ग्राम पालक ली है और उसको बारीक काट लिया है और उसके बाद हमने 50 ग्राम मूंग की दाल ली है। अब मैं दाल पालक की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने कुकर रखा है और कुकर में दो चम्मच घी डाला है, छोटी चम्मच। और इसमें हम थोड़ा सा जीरा और लहसुन की कलियाँ और दो तीन लौंग और काली मिर्च डाल देंगे। और इसके बाद हमने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी और मूंग दाल भी डाल दी और बारीक कटी हुई पालक डाल दी और आप स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं और एक चम्मच हल्दी डाल दी। उसके बाद मैंने लगभग एक डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है और कुकर को बंद कर दिया। तो इसमें कम से कम तीन चार सीटी आने तक रख दें। अब मैंने मिक्सी के जार में हरी धनिया, दो तीन हरी मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ, मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, जैसे आप कम ज़्यादा तीखा जैसा खाते हो। और ये मेरे कुकर में सीटी आ रही हैं। अब मैं उस मसाले को ग्राइंड कर लूँगी और ये पेस्ट इसमें डाल दूँगी। इस तरह से मैंने ये पेस्ट डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको मिक्स करने के बाद इसको कम से कम दो मिनट के लिए दोबारा गैस पे रख दें और दाल पालक तैयार है।